कांग्रेस ने भारत को बर्बाद करने के लिए एक नहीं, पच्चास कानून बनाए, इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ, एक बार ओट देने से पहले कांग्रेस के निताओं से जरूर पूछना, एक बार ओट देने के पहले कांग्रेस के निताओं से ये पूछना कि त इतने साल सक्ता में रहने के बाद, समान सिक्षा क्यों नहीं लागू किया, समान नारी संगीता क्यों नहीं लागू किया, घुस पैट के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया, धर्मांतरन के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया, जन संख्या विस्फोर्ट रोकने क सामिल क्यों नहीं किया तुमने भगवत गीता और रामायड को एजूकेशन में क्यों नहीं डाला तुमने सेकुलर सब्द भारत में क्यों जोड़ा तुमने सोसलिस्ट सब्द भारत में क्यों जोड़ा यह आप कांगरेस वालों से पूछना 1975 में जब इमरजेंसी चल रही थी पूरा देश जेल के अंदर था उस समय उन्होंने सेकुलर और सोसलिस्ट वर्ड जोड़ दिया बिना चर्चा के बिना किसी के तो एक तरीके से उन्होंने सम्मिधान के बेसिक इस्ट्रक्चर को बदल दिया प्रियम्बल में डाल दिया सोसलिस्ट वर्ड सेकुलर इसका मतले भी हुगा कि सम्मिधान का बेसिक इस्ट्रक्चर बदल दिया फिर उसके बाद 1984 में राजियो गांदी को एक इतिहासिक बहुमत मिला 400 सीट से ज़्यादा मिली उसमें नारे लगते थे अपकी बार 400 पार अ 404 सीट मिली अगले साल 1985 में राजियो गांदी ने सिट जनसी पैक्ट को बदल दिया और पूरे देज के घुस पैठियों खासतोर पर जो असम के घुस पैठियों थे उसका उनको लाग मिल गया यह सिट जनसी पैठ कहता है सेक्शन 6 से कि जो असम में आ चुके हैं घुस पै हम 71 के पहले आये थे क्योंकि कोई बॉर्डर पर पर परची तो खटती नहीं है खाक कब आये हैं वो तो अवैद रूप से आते हैं तो घुस पैठियों को निकालने की बजाए घुस पैठियों के खिलाफ कठोर कानून बनाने की बजाए राजियों गाधियों 1985 में सेक्शन 6A जोड़ दिया और यह सेक्शन 6 से कस्मीर की आर्टिकल 35A से भी जादा खतरनाक है कस्मीर में जितना 370 का दुस परिणाम हुआ आर्टिकल 35A का दुस परिणाम हुआ उससे जादा खतरनाक है यह धारा 6A जो असम को बर्बाद करके रखेगी उसके बाद भी पेट नहीं बर्बा अगले साल 1986 में साहबानों का मामला आया था सुप्रीम कोड का सुप्रीम कोड का फैसले पलटने के लिए कानून बना दिया और मुस्लिम महिलाओं को जो गुजारा भथता मिलना था उसको बंद कर दिया 1986 में यह काम भी राजजुगादी ने किया फिर उसके बाद इस देश में मुगलों के इलीगल काम को लीगलाइज करने के लिए कानून बना 1991 में वो भी कांगरिस नहीं बनाया था आप ज़रा सोचिए यहाँ पे हज्जारों की संख्या में मंदिर तोड़े गए थे और किसके द्वारा बाबर के जरिए हुमायों के जरिए और अरंग 1991 में कांगरिस ने कानून मनाया जिसको प्लेसाफ वर्शिप एट कहते हैं पूजास्थल कानून कहते हैं और उसने सारे के सारे मुगलों के इलीगल काम को लीगलाइज कर दिया 1588 में बाबर ने आयोध्या को तोड़ा 1670 में आउरंग जेब ने मधुरा भगवान कृष्ण की जन भूमी को तोड़ा 1370 में तुगलक ने अटाला देव मंदिर को तोड़ा जो जौनपूर में जिसको अटाला मस्जित कहते हैं 1679 में आउरंग जेब ने कासिवी सुनात ज मंदिर का तोड़ा था 1410 में अलाउद दिन रूद्र महाले मंदिर तोड़ा था 1552 में अमसा अबदाली ने जिसके नाम पर हमदाबाद चल रहा है उसने भद्रकाली मंदिर को तोड़ा था इसी तरीके से पश्चिम बंगाल की जो अधीना मस्जित बनी है वी मंदिर तोड दिया गया तो कांग्रेस की ड्यूटी थी कि भाई भारस स्वतंत्र हो गया ते कानून बनाएं और सारे जो मठ मंदिर तोड़े गया उनको रिस्टोर करें उनको बनवाएं वो काम नहीं किया 1991 में प्लेसे अपवर्शी पैक्ट बनाया और बोल दिया कि जो भी ये मुगल तोड़े थे वो सब सही है ये सब लिगलाईज हो गया अगले साल 1992 में मुस्लिम्स को फायदा देने के लिए और हिंदूों को आपस में बाटने के लिए क्योंकि हिंदू ला के अनुसार सम्मिधान के अनुसार हिंदू जैन बहुत सिक ये हिंदू जैन बहुत और सिक ये अगले साल 1995 में वाक्पैट बना दिया, मुस्लिम्स को पूरे देश की जमीन पर कबजा करने के लिए एक वाक्पैट बनाया 1995 में, अगले फिर 2004 में माइनर्टी एजुकेशन एक्ट बना दिया, ये काम मनमोहन सिंग ने किया था, 2010 में एप सियारे बनाया, इस देश गदारों को फंडिंग कराने के लिए, देश विरोधी एंजियों को फंडिंग कराने के लिए, मावादियों को, नकसलियों को, जहादियों को, मिसंरियों को, अलगावादियों को, चरमपंतियों को, कर्टरपंतियों को, सफेद पोस्ट नेताओं को, सब को फंडिंग कराने के लिए जादा कानून है जो कांग्रेस ने बनाया है कांग्रेस ने गुलामी का नाम नहीं मिटाया गुलामी का निसान नहीं मिटाया गुलामी की परंपरा को नहीं खतम किया गुलामी की रीत रिवाजों को खतम करने के लिए कुछ नहीं किया गुलामी की भाशा को कम करने के लिए क कि governor जाएंगे तो ऐसे salute होगा, ये जाएंगे तो ऐसे salute होगा, ये जाएंगे तो ऐसे salute हो जाएगा, वो कुछ नहीं बढ़ला, हाँ, भारत की संस्कृती को, भारत की चिकिसा विवस्था को, भारत की सिच्छा विवस्था को, भारत की परंपरा को, भारती ग्यान विज्ञा से जरूर पूछना एक बार ओट देने के पहले कांग्रेस के नेताओं से ये पूछना कि तुमने गुलामी का कौन सा निशान मिटाया तुमने गुलामी के खिलाफ कितने काम किये और तुमने वेक पुरार को क्यों नहीं लगू किया तब तो एतिहासिक बहुमत था आप सीट मिली इतने सा सत्ता में रहने के बाद समान सिक्षा क्यों नहीं लागू किया समान नागरी संगीता क्यों नहीं लागू किया घुसपैट के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया धर्मांतरन के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बनाया तुमने असलीलता नियंतरन को एजुकेशन में क्यों नहीं डाला तुमने सेकुलर सब्द भारत में क्यों जोड़ा तुमने सोशलिस सब्द भारत में क्यों जोड़ा यह आप कांग्रेस वालों से पूछना क्योंकि वैसे तो आपको मिलेंगे नहीं लेकिन अब इलक्सन आ रहा है तब ये कांग्रेस की निताब के पास आएंगे और इस बार आप जो ओटिंग करना वो दिल लगा के मत करना दिमाग लगा के करना इस बार जो ओट देना उस सोच समझ के ओट देना इस बार जो ओट देना जाती के अधार पे मत देना भाशा के आधार पे मत देना छेतर के आधार पे मत देना इस बार ओट देना मुद्दो के आधार पे जो ओट मांगने आए उससे ये जरूर पूछना कि तुम नसे के खिलाफ कठोर कानून बनाओगे की नहीं और बनाओगे इसकी घोस्रा करो जो आए यहाँ पे ओट मांगने आपके दर्वाजे उससे पूछना कि भरस्टाचार के खिलाफ कठोर कानून क्यों नहीं बन रहा है जो आपसे ओट मांगने आए उससे पूछना ये थाने दलाली के अड़े क्यों बने हुए है इतना सील में भरस्टाचार इतना क्यों है ये हवलदार पेसकार इतना देश को क्यों लूट रहे है भरस्टाचार के खिलाफ कठोर कानून कब बनेगा हवाला के खिलाफ कठोर कानून कब बनेगा संपत्ति को आधार से लिंग कब किया जाएगा गुस पैठियों को कब निकाला जाएगा धर्मांतरन कराने वाले मिसंडियों और जिहादियों पे कठोर कारवाई कब होगी यह आप पूछना अगर आप नहीं पूछोगे तो याद रखिए जैसे पाकिस्तान से मिट गए अफगानिस्तान से खतम होगे बंगला देश से भी खतम होने के कगार पे है भारत के नौराज्यों से खतम हो चुके है भारत के 200 जिलों में खतम हो चुके है भारत के 300 तहसिलों में खतम हो चुके है देखते देखते एक दिन अपने जिले में भी आप खतम हो जाओगे और कस्मीर वाले तो पलाइन करके दिल्ली आ गए बंगाल वाले तो पलाइन करके असम में चले गए मढ़पूर वाले पलाइन करके फिर बगल के राज्यों में चले गए आप कहां जाओगे? सोचना आप ए इसलिए इन ओट जीवी और नोट जीवी नेताओं से खुल के सवाल करिए और अगर मेरी बासे सहमत हो तो इस वीडियो को अपने सारे ग्रूप्स में डाल दीजेगा अपने फेस्बूप पे डाल दीजेगा अपने वाटसप पे जरूर फैलाईएगा अगर आप ट्वीट कर सकते हैं तो इसको ट्वीट भी करिएगा और अपने जान पहचान के नेताओं को कहिए इन बातों का जबाब दे नहीं तो ये ओट जीवी और नोट जीवी नेता 20 साल के बाद 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाने नहीं आएंगे आज का कठोर कानून आपके बच्चों को बचाएगा आज की अच्छे निता जिनको आप बहुत अच्छा मानते हों 25 साल के बाद आपके बच्चे को बचाने नहीं आएंगे